अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और गर्मी को कर रहे होंगे एंजॉय। तो आज मैं बनाऊंगी आप सबके लिए स्पेशल steak जो कि बहुत ही यमी एंड डिलीशियस बनता है, जस्ट लाइक रेस्टोरेंट। तो चलें जी बनाते हैं स्पेशल steak. चलें शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने steak बनाने के लिए ये सब कुछ लिया है और मैं आपको बताती हूँ कि मैंने क्या-क्या लिया है। सबसे पहले लिया है मैंने ऑलिव ऑयल। ये हम कितना बाद में यूज करेंगे ये मैं बाद में बताऊंगी। और साथ में मैंने ली है steak सॉस, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप लें, नहीं पसंद तो आप ना लें। और ये है steak फेफा, यानी कि steak की काली मिर्च। अम, अगर इस, अगर ये आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल काली मिर्चों को भी मोटा-मोटा कूट सकते हैं। और यह है किनोर कंपनी की, अ, सैलेड बनाने की, जिसे एक साशे कहते हैं, इसमें खट्टा मीठा जायका होता है तो इससे बहुत मज़े की बनती है। और ये मैंने वन एंड हाफ टी स्पून ली है काली मिर्च, जिसको हम, अ, अ, इस्तेमाल करेंगे सब्जी के ऊपर। यहाँ लिया है वन एंड हाफ टी स्पून नमक, एक से दो अदद लेमन ले लें। और मैंने छोटा सा एक प्याज और दो जवे लिए हैं लहसुन के। और ये है मेरे पास steak, ये आप देख सकते हैं मेरे पास दो स्टेक्स हैं। ये हम इसको बाद में मैं बताती हूँ इसको क्या करना है। ये इस तरह के steak है मेरे पास। और ये मैंने ली है गाजर, मैंने तीन अदद गाजर ली थी, तीन अदद मैंने गाजर ली है, उनको मैंने बारीक काट लिया है। और ये है मेरे पास तर, और तर है, साथ में ली है चुकंदर, चुकंदर मेरे पास एक पाव थे। और ये मेरे पास फ्रीज की हुई वेजिटेबल्स थी, फ्रेश हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन फ्-, अ, फ्रीज की हुई मिक्स, अ, वेजिटेबल्स थी तो वो मैंने ले ली है जो मोटी मोटी होती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आपने steak के साथ क्या करना है। आपने, अ, जो होता है, अ, किचन का जो, अ, आपने किचन पेपर लेना है, उसके ऊपर आपने इसको रखना है, अ, अपने steak को, और फिर इसके ऊपर दोबारा से किचन पेपर रखना है और आपने उसको अच्छे तरीके से दबाना है ताकि उसके अंदर जितना ब्लड है ये एब्जॉर्ब कर ले अपने अंदर, और उसको अच्छे तरीके से आपने प्रेस करते रहना है। और तब तक आपने इसको प्रेस करते रहना है जब तक कि, अ, ये जो सा टिश्यू कह लें या किचन पेपर जो भी है, ये जब तक ऊपर, अ, कलर आता रहेगा ब्लड का। तो अब देखें कलर ख़त्म हो चुका था। और अब आपने, अ, जो होती है, अ, किसी भी चीज़ की मदद से आप इसको अच्छे तरीके से दबा लें। मैं इस, इसे करके दब, अ, दिखा रही हूँ, तो आप इसको अच्छे तरीके से दबा लें ताकि इसको बैलेंस कर लें, किसी साइड से ऊंचा या नीचा ना हो। तो आप सबसे पहले बनाते हैं वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा फ्राई पैन लिया है, अंदर जस्ट मैंने डाले हैं टू, टू टीस्पून या टू टेबल स्पून कर लें कुकिंग ऑयल के। तो अंदर मैंने ये वेजिटेबल्स डाल दी है, मेरे पास फ्रोजन थी, अगर आपके पास फ्रेश हो तो बहुत अच्छी बात है। तो ये मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब मैंने इसको अच्छे से अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है और अंदर मैंने हाफ टी स्पून डाली है नमक और हाफ टी स्पून ही डाली है मैंने काली मिर्च और और इसके अंदर कुछ भी नहीं जाएगा। अब मैंने इसको इतना फ्राई करना है लेकिन आ, हल्की आग पे, ताकि ये अच्छे तरीके से इसकी खुशबू आ जाए। तो अब हम बनाते हैं साथ में सैलेड। तो उसके लिए ये मैंने जो एक साशे लिया था किनोर का वो लिया है, उसके अंदर मैंने डाला है two two teaspoon olive oil और मैंने तकरीबन वन एंड हाफ टी स्पून ही मैंने इसके अंदर डाला है लेमन जूस। अब इसको अच्छे तरीके से मैं कर लूंगी मिक्स और बस इसको हमने सैलेड के अंदर कर लेना है। इसके अंदर जाएगी हाफ टी स्पून शुगर, ठीक है। ये हमारा तैयार हो गया। अब ये लिया है आ, मैंने सैलेड, लेकिन इसे बर्तन छोटा था सो मैंने फिर एक बड़े बड़े बाउल के अंदर डाला है। अब मैंने इसको अच्छे तरीके से कर लेना है मिक्स। बस ये हमारा सैलेड भी तैयार हो गया। सैलेड बस काटने पे मेहनत है, वैसे इतनी नहीं है। तो ये देखें ये हमारा सैलेड भी हो गया है तैयार। अब मैं इसको बाउल में डाल के रख लेती हूँ। तो ये देखें कितना डिलीशियस एंड यमी लग रहा है। तो अब अब हम बनाते हैं steak. steak बनाने के लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया है, उसके अंदर मैंने ये डाला है थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और अंदर मैंने ये डाले हैं लहसुन और प्याज। आप डालना चाहें आपकी मर्जी है, लेकिन मुझे इसकी खुशबू अच्छी लगती है। हमें steak को डालना है और ज़्यादा छींटे उड़े तो ऊपर कवर कर देना है, लेकिन steak को थ्री मिनट्स एक साइड से पकाना है और थ्री मिनट्स दूसरी साइड से, फिर टू मिनट्स एक साइड से, टू मिनट्स दूसरी साइड से। मतलब कि आपने शुरू में थ्री थ्री मिनट्स देने हैं, बाद में टू टू मिनट्स, और ज़्यादा आपने इसको नहीं पकाना। और शुरू में नमक और काली मिर्च नहीं डालनी, वो तब डलेगी जब ये बन जाएगा। ये देखिए आपके, मैं इसको फ़ौरन फ़ौरन से उल्टम पलटम कर रही हूँ, मतलब उल्टाती जा रही हूँ। अब मैं दूसरा steak भी इसके साथ रख दूंगी, क्योंकि जब हम डालते हैं तो इसका साइज बड़ा होता है और जैसे ऑयल के अंदर जाता है तो ये जारी बात है जो बोटी होती है वो सुकड़ जाती है। तो मैंने कहा साथ में मैं दूसरा भी रख लेती हूँ। चलें, अब मेरा पहले वाला तो काफ़ी हद तक बन चुका है। इसकी निशानी ये है कि आप एक छोटा सा कांटा लेके इसके अंदर डालकर देखें, अगर तो ब्लड बाहर निकल रहा है तो आप उसको थोड़ा थोड़ी देर और रख लें, वरना नहीं। अब ये देखिए मैं इसके ऊपर ये steak फैफा डाल दूंगी जो मैंने इस डब्बी में ली हुई है, लेकिन अगर ये नहीं भी है आपके पास तो आप घर में भी मोटी मोटी काली मिर्च को पीस के डाल सकते हैं। तो ये देखें ये एक बन गया है, दूसरे को अभी लगेगा एक से डेढ़ मिनट। तो मैं अब दूसरी साइड से भी इसके ऊपर काली मिर्च और नमक थोड़ा थोड़ा डाल देती हूँ। ये आपकी अपनी मर्जी है, आपने थोड़ा डालना है या ज़्यादा डालना है। तो चलें जी, एक steak मेरा तकरीबन तैयार हो चुका है।
ये देखें कितने मज़े के लग रहे हैं। बस steak को आपने ज़्यादा नहीं पकाना, वरना उसकी जो बोटी है वो चबाई नहीं जाएगी। तो ये देखें, एक हो गया है तैयार, उसको मैं निकाल लेती हूँ और उसके ऊपर मैं रख रही हूँ। तो अब मैं इसके ऊपर रख रही हूँ ख्रोइटा बुटा, क्योंकि मुझे ये बहुत पसंद है, ये बहुत मज़े का मक्खन बना होता है। तो ये देखिए, मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ। ये मेरा steak है और साथ में मैंने थोड़ी सब्जी रखी है और स्पेशल ऊपर मैंने एक चिली भी रखी है, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है, थोड़ा स्पाइसी होना चाहिए। और साथ में ये मेरा सैलेड है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपका steak कैसा बना था। दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो देखने का बहुत।